राम राम आज हम श्रीमत भगवत गीता के अध्याय तेरा क्षित्रग्य विभाग योग का श्लोक चौदा देखेंगे इससे पहले हमने अध्याय बारा, पंदरा, सोला और सत्रा इनके सारे श्लोक देख लिये हैं और तेरवे अध्याएग के भी श्लोक एक से तेरा तक के श्लोक उच्चारन सीख लिया है आज हम चौदवे श्लोक के एक एक चरण पर आगे बढ़ते हैं इसके साथ ही हम साधरन जो व्याकरण होती है संस्कृत की उसको भी सीखते जाएंगे हर शब्द के द्वारा सभी का ध्यान वीडियो की तरफ स अक्षर पूरा तो स मी अ मिक्स करेंगे स जो भी अक्षर पूरा होता है उसको संस्कृत में उच्चारन करने के लिए आपको उसमें अ का उच्चारन मिक्स करना होता है स, अब इस पर ध्यान दें, यह जो चीज है, इसको अपन एक एक बहुत आसानी से तुकडों में करके और सिखेंगे क्या है यह, पहले आप देखें, यहां पर एक व पर एक मातरा दिख रही है, और व दिख रही है, आप एक ही मातरा को छोड़ दें, तो एक उपर मातरा इचे दिख रहे हैं वो है व, आधा र और व पूरा, अब यहां पर हमारे इसी वाले में एक ही मातरा भी जुड़ गई है, तो हमने यहां पर एक ही मातरा जोड़ दी, तो अब क्या चेंचेस आएगा, आधा र ऐसा का ऐसा, और जो यह एक ही मातरा थी, यह व है, उस व पर एक ही मातरा जुड़ गई, यानि आधा र और व बन क्या, अब इत्तेजे शब्द का उच्चारन देखिया, स, आधा र, दीखे, इस वाले शब्द को तोड़ के यहां लिख दिया है, आधा र और व, आधा र स के साथ पढ़े, सर, बचा क्या, आधा पूरे के साथ पढ़ जाए, हम पहले इसको देखेंगे कि यह कैसे लिखा जाता है, इधर देखें, आधा न दिखरें आपको, इस आधे न को तोड़ के यहां लिख दिया, आधा न, न के नीचे अलंत यानि आधा न, बचा क्या, द्र, द्र बचा, द्र पर ई की मातरा यह लगा दे, आधा न अ इसलिए सिखाए जा रहा है तक कि आपको उचारण में बहुत बहुत आसानी रहेगे, और इसके अलावा भी कोई और श्लोक आएगा तो आप देखते उसको पैचान पाएंगे, इसलिए एक एक बात को बड़ी शांतिय से सुने, द्र, द्र है यह वाले चीज, आप इसमें क्या होता है द होता है आधा, द की नीचे हालन तो दिख रहे हैं द आधा, और यह जो मात्रा है यह होती है र, यह र होता है पूरा, द्र, यहाँ पर हमारी के द्री है, मतलब ई की मात्रा है, ई की मात्रा लगा दो, होगा क्या, आधा द वैसा का वैसा रहेगा, और जो र प इसको तोड़के लिखा तो आधा न आया, तो सर्वे के साथ आधा न बोलो, आधा पूरी के साथ पढ़ा जाएगा न, सर्वेन, क्या पढ़ा, सर्वेन, आधा न जो दिख रहे हैं न, ये इसके साथ पढ़ लिया, सर्वेन, अब बचा क्या द्री, द्री को कैसे पढ़ते है आदाद पूरा दी द्री और फिर या अक्षर पूरा है जो अक्षर पूरा है उसमें हमको अ मिक्स करना है या सर्विन ब्रिय वापस सर्विन ब्रिय गुणा गुप मत्रा छोटी उच्छारण में अधिक समय ना दे गुणा भा स सव पर वापस अनुस्वार दिख रहा है शब्द के अन्त वाले आक्षर पर है इसलिए इसका उच्चारण आधा म होका आधा पूरे के साथ पढ़ा जाएगा सम गुणा भासम पहला चरण वापस सर्विंद्रिय गुणा भासम दूसरा चरण पहला शब्द दूसरे चरण में वही है जो आमने पहले चरण में देखा इसको वापस एक्स्प्लेंट करने की जुरत नहीं है स आधा र सर्वे आधा न वे के साथ पढ़ा सर्विंद्रिय वी व पूरा र आधा र के नीचे हलंत दिख रहा है आधे अक्षर को पूरे के साथ पढ़ा वीवर जी मात्रा चोटी आधिक समय ना दे ता पूरा म। आधा आधे को पूरे के साथ पढ़ा तम वीवर जितम विवर्जितम दूसरा चरण वापस सर्विंद्रिय विवर्जितम अब पहला चरण दूसरा चरण साथ में आज़कर श्लूक थोड़ा कठिन है पर एक एक बात को अगर अपने ध्यान से सुनाओगा तो आपको बहुत आसान लगेगा इसलिए जरूर ध्यान से सुने सर्विंद्रिय गुणा भासम सर्विंद्रिय विवर्जितम अब तीसरा चरण अ स पूरा और आधा क आधे को पूरे के साथ पढ़ा सक त पूरा और पूरा शब्द होने के बाद लास्ट वाले अक्षर पर बिंदी है इसको बोलते है अनुस्वार और इसका अचारण होगा आधा म आधा अकशर को पूरे के साथ पढ़ा तम अशक तम यह दहीं सर्ववा अप इस पर ध्यान दें ये चीज क्या है इधर देखैं आप इसे कैसे इसमे भ़ आधा है, भ़ के नीचे अलन दिख रहा है? भ़ आधा है और ये जो नीचे मात्रा ये है री से रिशी की, ये वाली चीज. इसको पढ़ा जाएगा भ्री भ्री, भ्री, आधा च इसके साथ, भृच है पर आई के मात्रा, चई, व पूरा, व मी अमक्स किया, व भृ ब्रिच चैवा तीसरा चरण वापस असक्तम सर्व ब्रिच चैवा वापस असक्तम सर्व ब्रिच चैवा अब चोथा चरण नी गूपर आधी मात्रा वहीची जो वह में थी उपड़ जो मात्र होती है वो किसकी होती है आधे रहकी आद्य अक्षर को पूरे के साथ पढ़ेंगे निर पहले की मात्रा पढ़ी जाती है मेशा नी आधार निर गुण ये न है अणर ठीके न न न पढ़ें इसको निर गुण और ये है फिर वापस अनुस्वार शब्द में लास्ट वाले अक्षर पर है तो इसको पढ़ेंगे आधाम निर गुण अम गुण अणर गुण भोग आधा का भोक त्री इसको कैसे पढ़ा जाता है वही चीज़ जो भृ में थी कि इसमें त आधा होता है त के नीचे हलन्त और ये जो नीचे मात्रा है ये है रीसे रिशी जो भी मात्रा इस तरह से मोडी भी दिखती है वो सब रीसे रिशी की है और जो अक्षर आपको पूरा दिख रहा है वो अक्षर आधा है भोक्त्री, भोक्त्री, च, चक्षर पूरा है, च में अमिक्स कर दें, च, च्वाधा चरण वापस, निर्य गोणां, गोणां भोक्त्री च, अब तीसना और च्वाधा चरण साथ में, असक्तम सर्व भिच्चैवा, निर्य गोणां, गोणां भोक्त्री च, अब हम पूरेश लोग का उच्चारण एक साथ करेंगे, सभी जरूर करें, सर्वेंद्रिय गोणां भासं, सर्वेंद्रिय विवर्जितं, असक्तम सर्व भिच्चैवा, निर्य गोणां, गोणां भोक्त्री च, एक बार वापस, सबी जरूर करें, इससे हमारा उच्चारण अधिक्लिय रोगा, सर्वेंद्रिय गोणां भासं, सर्वेंद्रिय विवर्जितं, असक्तम सर्व भिच्चैवा, निर्य गोणां भोक्त्री च, नारेन, नारेन, झाल, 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 झाल,